नमस्का दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो में बात करें बीटा डिंग क्रीम के बारे में दोस्तों बीटा डिंग क्रीम बिन मेडिकेर दोड़ा निर्मीते काइजमेंट है यह brand spectrum antiseptic यह सरीन में होने वाले bacterial infection में इस्तेमाल होने वाली दवा है आपको बता दें कि यह tube की रूप में बाजार में मिलता है दोस्तों तो दोस्तों आईए इसके बारे में बिस्तित से जानते हैं बीटाडीन मलहम में पोवीड और आयोडीन मुख घटक की रूप में होता है और यह जिवार फंगल वाइरस प्रोटो जोल और स्पोर जैसे संकरमर के इलाज और रोक्थाम के लिए इसका उपियोग किया जाता है बीटाडीन एंटिसेप्टिक समाधान कटने घखाव घरसड और जलने के संकरमर के इलाज के लिए इसका उपियोग किया जाता है बीटाडीन एंटिसेप्टिक मलहम समाधा तोचा के संकरमर का उपचार और मामनी जलने खटने और खरोज के संकरमर को रोकने के लिए इसका उपियोग किया जाता है बीटाडी मलहम की आम खुराब की बात करें तो इसमें साथ दिन तक प्रत दिन तीन बाल लगाएं या दवासिर बाहरी उप्योग के लिए है कि सोर बच्चे और सिसु नोजाब सिसु की सुच्छा के हिसाब से इसका प्रियोग करें बीटाडी मलहम की कुछ साइड एफ्यक्ट भी होते हैं जैसे तोचा में चलन होना, तोचा पल लानिमा, थाइराइड का संतुलन, चेहरे तोचा होठा होट और गलेव की सूजन, तोचा पन नीलापन, गुर्दे में विकार, थाइराइड की समस्या, दक्त चाप में कम होना, आख में चलन, जी मिचलाना, उल्टी दस्त ये सब कुछ बीटा डिंग मलहम के कुछ साइड इफ्यक्ट हैं दोस्तो आपको बताने गुर्दे और थाइराइड के रोगियों को इस क्रिम का उपयोग करने से पहले अपने डाक्टर से सलाह जरू ले लें और साओधानी पूरोग इसका इस्तेमाल करें बीटा डिंग क्रिम में एक इंटी सेप्टिक क्रिम है इसलिए यह बैक्टिरिया दोरा होने वाले इंफेक्शन में इस्तेमाल किया जा सकता है लेकिन इसका उपयोग करने से पहले अपने डाक्टर से सलाह जरू ले ले लें बीटा डिंग मलहम को लगाने से पहले कुछ सावधानी आपको बरतनी चाहिए जैसे उन मरीजों के लिए बीटा डिंग का प्रियोग नहीं करना चाहिए इसलिए थाइराइड रोगी वाले मरीज को वीटा धीन मलहम का उपयोग करने से पहले अपने डाक्टर से सलाह जरू लेने ने चाहिए